नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? हमने GST FAQ series शुरू किया हुआ है यूट्यूब में और क्वेश्चन नंबर 72 तक डिस्कस कर चुके हैं। और ये FAQ series has been issued by ICAI practical FAQ under GST। और ये जो FAQ series का जो आप पीडीएफ देख रहे हैं ये आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। हमारे नोटिंग के, जो हमने नोटिंग किए वो भी डाउनलोड होगा। मतलब ये वाली एग्जैक्ट पीडीएफ जो हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। और हम लोग डायरेक्ट नोटिंग भी करते जा रहे हैं, इसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ डालनी है वो भी डालते हैं। तो इस तरह से ये काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव्ड होगी और क्वेश्चंस इसके बहुत अच्छे हैं। और जैसा कि इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं, हैं 73, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये 73। चलिए आपको दिखलाते हैं। Whether GST is payable on liquidated damages deducted from payment to suppliers in case of delayed delivery of goods or services. तो लिक्विडेटेड डैमेजेस के बारे में बहुत डिटेल में क्वेश्चन 46 से 46 7 भी डिस्कस किया, लेकिन ये कुछ डिफरेंट है। मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन बात करते हैं हम लोग। मान लीजिए सप्लायर और receipeint में एक एग्रीड प्राइस हुआ हंड्रेड रुपीज़ का कि सप्लायर गुड्स और सर्विसेज सप्लाई करेगा, receipeint उसको हंड्रेड रुपीज़ देगा। लेकिन सप्लायर ने जो गुड्स सप्लाई किया या जो सर्विसेज सप्लाई किया was not as per the quality और as per the terms, therefore recipient paid only rupees eighty. तो सौ रुपया एग्रीड प्राइस था लेकिन सिर्फ एटी दिया। मान लीजिए इनवॉइस काट दिया, इनवॉइस काटने के बाद क्रेडिट सेल होता ही है, उसमें सिर्फ उसने अस्सी रुपये दिए, बीस रुपये नहीं दिए। अब जब बीस रुपये नहीं दिए तो सप्लायर क्या सौ रुपये पे GST देगा या एट्टी रुपीज़ पे GST देगा? तो इनवॉइस जिस प्राइस पे कटा है उसी प्राइस पे सप्लायर को GST देना पड़ेगा। लेकिन receipeint ने ट्वेंटी रुपीज़ काट लिए। क्या ये जो ट्वेंटी रुपीज़ काटे हैं is it a discount? तो obviously it is not a discount because it does not satisfy the condition of section 50 subsection 3। तो अगर प्री सेल डिस्काउंट होता तो इनवॉइस में लिखा होता, और पोस्ट सेल डिस्काउंट होता तो पहले से एग्रीड होता। ऐसा कुछ हुआ नहीं। ये तो पोस्ट सेल इनवॉइस कटने के बाद ये प्रॉब्लम शुरू हो गई कि सर ये एज पर क्वालिटी नहीं है तो मैं बीस रुपए काट के दूंगा। अब ये जब वो बीस रुपये receipeint काट के दे रहा है तो इसको ट्वेंटी रुपीज कम मिले। It means that this recipient is tolerating the supply. जो गुड्स उसको इंफीरियर क्वालिटी के मिले या डिले मिले तो receipeint उसको टॉलरेट कर रहा है और उसके बदले वो बीस रुपए काट रहा है। इसका मतलब recipient becomes the supplier as a person who is tolerating an act, यहां पर हमने लिखा भी है, एंड सप्लायर पेज रुपीज ट्वेंटी। तो क्या receipeint को इनवॉइस, एक सेपरेट इनवॉइस इशू करना पड़ेगा रुपीज ट्वेंटी का? तो ये क्वेश्चन का आंसर जो है वो कहता है यस, ये करना पड़ेगा। तो यही हमने लिखा है, सप्लायर एटी रुपीज पे GST देगा, receipeint ट्वेंटी रुपीज पे GST देगा। Recipient receive rupees twenty for tolerating an act. अब एक बार इसको मैं पढ़ता हूं, फिर एक सवाल और है इसी क्वेश्चन से रिलेटेड, वो भी करेंगे। ये कहता है, अच्छा इसी में बता, बात ही करते हैं, क्या सप्लायर ट्वेंटी रुपीज का क्रेडिट नोट इशू नहीं कर सकता? अगर ट्वेंटी रुपीज का क्रेडिट नोट इशू कर देता तब तो काम हो जाता। और सेक्शन थर्टी फोर जो क्रेडिट नोट का है उसमें तो वो कंडीशंस भी लिखे हुए हैं, वो कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है तो ट्वेंटी रुपीज का क्रेडिट नोट इशू कर सकता है। एक बार देखते हैं वो क्रेडिट नोट का क्या कंडीशंस है। तो ये हमारी बुक का इनवॉइस, डेबिट नोट और क्रेडिट नोट का chapter, section thirty four sub section one credit notes, जिसको हम सप्लीमेंट्री इनवॉइस भी बोलते हैं, where there is variation in value और टैक्स रेट्स और रिटर्न गुड्स और डेफिशिएंट गुड्स। तो where one or more tax invoices have been issued, ये इंसर्ट इसलिए हुआ कि पहले क्या था कि पर इनवॉइस के साथ एक ही क्रेडिट नोट इशू हो सकता है, अब कंबाइंड इनवॉइसेस के साथ एक क्रेडिट नोट भी इशू हो सकता है। तो क्रेडिट नोट इशू करने का जो कंडीशंस है उसमें से एक कंडीशंस ये भी है कि अगर where the goods or services both supplied are found to be deficient, तो supplier may issue the credit note, may issue to the recipient. और लेकिन अगर क्रेडिट नोट इशू नहीं करता है तो obviously recipient will be paying GST on supply of service, uh, being tolerating an act. एक बार इसके आंसर्स को पढ़ते हैं तो उन्होंने ये बात क्यों नहीं लिखी है, लिखनी चाहिए थी शायद, एक बार पढ़ लेते हैं। क्रेडिट नोट और debit note can only be issued by the supplier under GST law, correct है। Liquidation, liquidation damages occur only when there is an act of non-performance, breach of contract which need to be compensated either by the supplier or recipient as the case may be. Perfect. As the recipient will not be able to raise debit or credit note as per GST law, the liquidation damages deducted from the payment to supplier constitute a supply. तो ये receipeint ने जो बीस रुपए काटे हैं, ये it will be treated as liquidated damages and it will be considered as supply. Agreeing to the obligation can be understood as the obligation to pay a consideration for an act involved in a supply. Hence, as per Schedule 2 of CGST Act, the same shall be considered a supply of service for the purpose of classification. The recipient has to raise an invoice. He has to raise an invoice. And क्यों invoice raise? क्योंकि credit note, debit note issue नहीं कर सकता, इसलिए ये invoice raise करेगा. And he is liable to pay GST on liquidation damages deducted from payment to suppliers, provided the supplier is not government. Now, why supplier? अगर गवर्नमेंट होगी तो exemption है, गवर्नमेंट है तो exemption है।
अब इसका मतलब ये हो गया, या तो सप्लायर क्रेडिट नोट इशू कर दे या receipeint इनवॉइस रेज कर दे, कोई एक काम जरूर होगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर 73, काफ़ी इंटरेस्टिंग था ये। और इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 74 है, whether assets received on family settlement or partition of HUF is chargeable to tax under GST law. We are assuming that HUF is in business और वो बिजनेस एसेट को या तो मेंबर ऑफ HUF को दे रहा है ऑन फैमिली सेटलमेंट, या तो पार्ट, पार्शियल पार्टीशन होगा या फुल पार्टीशन होगा। फुल पार्टीशन होगा तो इसका मतलब ये पूरा का पूरा बिजनेस सीज टू एग्जिस्ट, और अगर पार्शियल पार्टीशन होगा तो, um, he is selling one of the assets. So if he is selling one of the asset, transfer of business asset, it is a supply, and if it is selling whole of the business asset, then also it will be treated as supply. लेकिन एग्जेम्पशन कब है? If it is selling as a going concern. तो ये सारी बातें वहाँ पर उन्होंने लिखी भी है, और ये वाला हम लोग बहुत ज़्यादा डिस्कस इसलिए भी नहीं कर रहे हैं क्योंकि इससे पहले ये काफ़ी बार आ चुका है इस पहले क्वेश्चंस में, तो वहाँ भी डिस्कस हो चुका है, तो इसको हम लोग स्किप करते हैं। तो इस वीडियो में दो ही क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं, बाकी नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। Thank you.
और ये हमारी वेबसाइट है taxbykk dot com, इसको ज़रूर से विज़िट कीजिएगा। इसमें क्लासेस में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर हम लोग एक GST सर्टिफिकेट कोर्स चलाते हैं और इस कोर्स को करने के बाद आपको वाकई में GST आने लगेगा, वाकई में GST आने लगेगा। 170 आवर्स का है और इसके नीचे जाएंगे तो आपको ये बहुत सारे डेमो लिंक के लेक्चर्स मिलेंगे जो यूट्यूब में खुलेंगे। दूसरी बात, और प्राइस कितना नॉमिनल है आप देखिए, 1750। बस पेन ड्राइव एक का एक्स्ट्रा लेते हैं 500, हार्ड कॉपी का एक्स्ट्रा लेते हैं, नहीं तो पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगा। तो हम लोग तो यही आपको सजेस्ट करेंगे, आप 2 मंथ्स का स्टार्ट कीजिए सिर्फ वॉल्यूम 1 से, 1750 का। जब आपको अच्छा लगेगा तो सेकंड वॉल्यूम ले लीजिएगा। और ये वॉल्यूम 1 में जब आप ऑर्डर करें तो दोनों किताब ऑर्डर कर दें या एक ही किताब ऑर्डर करें। कस्टम क्लासेस आप चाहें तो वो भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो इस तरह से, और काफ़ी डिटेल में आपको अच्छा लगेगा। बुक्स अगर आप अलग से ऑर्डर करते हैं तो बुक्स भी आप अलग से ऑर्डर कर सकते हैं और ये सेट ऑफ बुक्स ऑर्डर कर लीजिए, जहाँ पर आप GST practitioner हैं, दोनों बुक ऑर्डर कर लीजिए, वॉल्यूम 1 वॉल्यूम 2 1000 अलग अलग ऑर्डर करेंगे तो 1200 का है। और हम लोग सब कुछ बेचते नहीं हैं, बहुत सारी चीज़ें फ्री में भी हैं, तो ये फ्री में ये बहुत सारी चीज़ें आप प्लीज़ चेक कर लीजिए। आपको जो पसंद आता है डाउनलोड कीजिए। आपको कुछ पेमेंट करना चाहते हैं तो आप पेमेंट भी कर सकते हैं। ये जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ये वाला FAQ, इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसको टाइम टू टाइम हम लोग अपडेट भी कर रहे हैं। So thank you so much, bye bye. और यूट्यूब चैनल ज़रूर से ज्वाइन कीजिए। हम लोग 503 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। हम लोग कम से कम 40 क्वेश्चन तो डिस्कस कर ही चुके हैं, बाकी आगे कर रहे हैं।